HELLO everyone, welcome to our channel. तो मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ कि जेईई मेन के जो भी uh, लोग हैं वो लास्ट तक आ चुके हैं। अब लास्ट कुछ जस्ट लास्ट मोमेंट प्रिपरेशन चल रहा है, तो उस मोमेंट पे आपको कैसे खुद का मोटिवेशन अभी भी रखना है। और अभी भी तो बहुत देर है ना, अभी भी एडवांस है, अभी भी आपको एडवांस देना है, आईआईटी में जाना है, अभी बहुत बड़ी ड्रीम है आपका। तो डेफिनेटली अभी से आप हार नहीं मान, मान सकते हैं। तो डेफिनेटली मैं इसलिए ये वीडियो ले आ रहा हूँ क्योंकि बहुत लोग इस टाइम पे हार मान चुके हैं, नहीं तो हार मान रहे हैं। तो उनके लिए मैं बताऊंगा कि अभी तो एक भी एग्ज़ाम नहीं हुआ है, अभी से अगर आप हार मान जाओगे तो आप कैसे चलेगा। बहुत लोग अभी फ्रेशर हैं तो उनके लिए वो बोलेगा कि हमारा प्रिपरेशन अच्छा नहीं है, मैं आने वाले दिनों में प्रिपरेशन कर रहा हूँ, करूँगा ड्रॉपर बन के। लेकिन मैं फिर भी यही बा, बात बताऊँगा कि अभी तो बैटल स्टार्ट ही नहीं हुआ, अभी भी आप प्रॉपर एग्ज़ाम दिए ही नहीं हो, अभी भी दो अटेम्प्ट बाकी है, अभी जैन में एक होगा, अकाल में एक होगा। तो जो लोग इस मनसा से आगे बढ़ रहे हैं कि अभी आपको ड्रॉपर होके फिर से तैयारी करना है, तो उनके लिए मैं तो बताऊंगा कि अभी तो बात वो बढ़ेगा ना आने वाले दिनों में, आप तो ड्रॉप ईयर में फोड़ने वाले ही हो। लेकिन ऐसा नहीं कि अभी जो आ चुका है एग्ज़ाम्स उसमें उससे एकदम पीछे हट जाना, ऐसा सही नहीं है, ठीक है। अगर आप particularly exam point of view से देख रहे हो, एज अ पर्टिकुलर मतलब एक असली aspirant क्या होगा, क्या, क्या करेगा इस टाइम पे, हटेगा नहीं, ठीक है, पीछे नहीं हटेगा। तो आपको डेफिनेटली आपके मोटिवेशन को अभी भी बने रखना है और आने वाले दिनों में जो भी सिचुएशंस है उसमें आपको मुकाबला करना है, उस सिचुएशंस का मुकाबला करना है, तो तभी आप कुछ अच्छा कर पाओगे, ठीक है, कुछ अच्छा निकाल पाओगे इस एग्ज़ाम से। अब डेफिनेटली एग्ज़ाम थोड़ा सा मतलब ये कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है और बहुत ज़्यादा फेमस इसलिए है क्योंकि ये बहुत लोगों को एलिमिनेट करता है, ये फ़िल्टर करता है, ठीक है। तो डेफिनेटली आप अगर उस चुनिंदा कुछ लोगों के अंदर आना चाहते हो तो डेफिनेटली आपको मेहनत करना है, ठीक है। और सिर्फ मेहनत नहीं, इसी मोमेंट पे तो मैं बोलूँगा खुद को मतलब अ, समझाना है, खुद को समझाना है कि अभी बहुत बड़ी जर्नी बाकी है, अभी हम बहुत कुछ कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि अभी हार मान जाए, ठीक है। मैं भी अगर फर्स्ट अटेम्प्ट पे हार मान जाता सिक्सटी फोर परसेंटाइल पे, तो मैं अभी इसी वक्त एक अच्छे इंस्टीट्यूट में नहीं पढ़ सकता था। मुझे पर्टिकुलरली अभी याद है कि दो अटेम्प्ट हुआ था, उस दो अटेम्प्ट में फ़र्स्ट अटेम्प्ट में मुझे sixty three sixty four something percentile मिला था और सेकेंड अटेम्प्ट में सिक्सटी थ्री परसेंटाइल मिला था। ठीक है, हालाँकि 2021 में चार अटेम्प्ट हुआ था, लेकिन मैं दो अटेम्प्ट दिया था, क्योंकि एक एक अटेम्प्ट का फ़ीस बहुत ज़्यादा होता है, मैं उतना अफोर्ड नहीं कर सकता था। और मेरा प्रिपरेशन भी पर्टिकुलर डेडिकेटेड नहीं था। फ्रेशर एज अ फ्रेशर मैं क्लास ट्वेल्व बोर्ड के साथ साथ ऐसे ही मतलब एग्ज़ाम दे दिया था। तो उसी हिसाब से मेरा मतलब लक्ष्य वही था कि मुझे तो ड्रॉप ईयर देना ही है, लेकिन मेरा प्रिपरेशन उससे पहले ही स्टार्ट हो गया था। मतलब मेरा लास्ट अटेम्प्ट हुआ था अगस्त में। तो अगस्त का जो प्रिपरेशन है, उस मतलब अगस्त का जो एग्ज़ाम है, वो मैं अप्रैल से एग्ज़ाम प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिया था ड्रॉप ईयर का। तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त इतना मैं प्रिपेयर किया, फिर अगस्त का एग्ज़ाम दिया, फिर भी मुझे सिक्सटी थ्री परसेंटाइल मिला। और तभी भी मैं मतलब थोड़ा सा तो निराश लग रहा था, लेकिन फिर लगा नहीं, अभी तो बहुत देर है, अभी भी मैं एज अ ड्रॉप ड्रॉपर में अच्छा करने वाला हूँ, ठीक है। वो अंदर में एक वही बात ले आता था हमेशा कि नहीं, मुझे अब तो करना है, अभी तो बहुत दिनों बाकी है, अभी भी दो हज़ार बाईस में फोड़ना है। तो उस हिसाब से मैं आगे आगे बढ़ा। तो उसी हिसाब से आप भी आप भी करोगे, लेकिन ऐसा नहीं कि आने वाले अपकमिंग एग्ज़ाम को छोड़ दें। हाँ, मेरे बैच में ऐसे बहुत लोग थे कि छोड़ दिया था, एग्ज़ाम ही नहीं दिया था, ठीक है। वो अगस्त का एग्ज़ाम था, वो मैं तो नहीं दूँगा यार, नहीं ऐसा कैसे चलेगा यार, एग्ज़ाम आया है तो उसको देना है, दे लो ना, क्या दिक्कत है, दे लो। पर्टिकुलर एक मॉक टेस्ट उसके दे दे लो, कोई दिक्कत थोड़ी ना है। तो उसी हिसाब से आपको भी सोचना चाहिए, तभी आप पर्टिकुलरली कुछ कर पाओगे, ठीक है। अब बात आता है कि जो लोग अभी ड्रॉप ईयर में हैं उनके लिए एंड गेम है, उनके लिए कोई मतलब ऐसा बहाना तो नहीं है कि अभी आने वाले दिनों में नेक्स्ट ईयर में कर लेंगे, ऐसा थोड़ी ना है। तो उसको, उन लोगों को पर्टिकुलरली और ज़्यादा प्रेशर महसूस होगा, लेकिन वो प्रेशर झेलना पड़ेगा। एक ही चीज़ है, उसको झेलना पड़ेगा, खुद को समझाना पड़ेगा, उससे ही काम बनेगा। नहीं कि अगर वो नहीं करना, कर नहीं कर पाओगे तो आप फिल्टर्ड हो जाओगे, आप वही जो लोग चुनिंदा होगा उनमें नहीं आएँगे, सिंपल। क्या ये आप मान सकते हो? अगर आप मान सकते हो तो डेफिनेटली आप इस टाइम पे हार मान लो, लेकिन अगर आप मान नहीं सकते हो, अगर आप ज़िद्दी हो, अगर आप चाहते हो उस पर्टिकुलर ड्रीम कॉलेज में अभी भी पहुंचना है, अभी भी वो आ, करना है, अभी भी बहुत दिनों बाकी है, अभी भी बहुत कुछ आ, हम कर सकते हैं, तो उस मनसा से अगर आप आगे बढ़ सकते हो तो बढ़ो, ज़रूर से आप कर सकते हो, कोई भी कर सकता है। अगर मैं कर सकता हूँ तो आप भी कर सकते हो, ठीक है।
तो मैं ये मोटिवेशन पर्पस पे इसलिए ले आया क्योंकि अभी ये बहुत ज़रूरी है। आने वाले कुछ दिनों के अंदर एग्ज़ाम है, सात आठ दिन बाकी है, नौ दिन बाकी है, तो उसी हिसाब से मैं अगर इस टाइम पे कंटेंट ले आऊँ तो उसमें कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। आप, आप आपके जैसे प्रिपरेशन आप अभी ज़रूर से कर रहे हो, अगर आप पर्टिकुलरली डेडिकेटेड प्रिपरेशन कर रहे हो, पर्टिकुलर आप बहुत ज़्यादा इस गोल के लेके अपने गोल को लेके सीरियस हो तो डेफिनेटली आप कर रहे हो। तो मैं इस हिसाब से इस सेशन को ले आया हूँ कि आपको पर्टिकुलर वो संदेश मिले। अगर अंदर में वो भी तो वो थोड़ा सा कन्फ्यूज़न आ रहा है, तो वो थोड़ा सा शंका आ रहा है कि क्या मैं कर पाऊँगा, तो उस क्वेश्चंस का जवाब देने में आया था कि अभी खूब अच्छी तरीके से तुम कर सकते हो, हालांकि आपका सिचुएशन कैसे भी हो। अगर आप आधा सिलेबस किए हो, अगर आप 75% किए हो, अगर आप 80% सिलेबस किए हो, अगर आप 90% सिलेबस किए हो, कोई भी हो कर सकते हो, लेकिन आपके सिचुएशन के हिसाब से आपको एक्ट करना है। अगर आपका 50% सिलेबस है हुआ है तो उसी हिसाब से आप उतना ही पढ़ो और उतना ही क्वेश्चंस लगाओ ताकि आपको मैक्सिमम स्कोर मिल पाए, अभी मैक्सिमम परसेंटाइल मिल पाए और आपको एक अच्छा रैंक मिल पाए। उसी हिसाब से आपको पढ़ाई करना है। आपको नहीं सोचना है कि मुझे 50% सिलेबस आता है, ये नहीं सोचना है। मुझे आप, आपको अभी सोचना है कि मैं जो 50% नहीं किया उस 50% सिलेबस के अंदर क्या मैं कुछ ऐसे क्वेश्चंस बना सकता हूँ जो क्वेश्चंस मुझसे बनता तो नहीं है लेकिन मैं बना सकता हूँ, ठीक है। तो डेफिनेटली आपको वो करना है, ठीक है। तो टाइम मेरे पास आ, मैं ज़्यादा आपको लूँ आपका लूँगा भी नहीं, आपके टाइम अभी बहुत ज़्यादा कीमती है। तो thank you for watching this video और इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, अभी भी बहुत सारा कंटेंट आने वाला है। आपको एक हेल्प, आपको एक।